Good morning to all of you. नवम वर्ग के मेरे प्यारे बच्चे, आज हम लोग पाठ तेरह का पार्ट टू यानी दूसरी कविता जो है हम लोग खुशबू रचते हैं हाथ पढ़ने जा रहे हैं। कल की कक्षा में हम लोग इसका वर्ड मीनिंग और कविता पढ़े थे। खुशबू रचते हैं हाथ कविता का मतलब है कि जो गरीब बच्चे अगरबत्ती, धूप इत्यादि को बनाते हैं, उनके हाथ अत्यंत कोमल और मुलायम होते हैं। मजबूरी में, गरीबी में बेचारे कम उम्र में ही वे पेट भरने के लिए इन कामों में जुड़ जाते हैं। तो इसीलिए उन कोमल हाथों के लिए, उन मासूम बच्चों के कोमल हाथों के लिए यहाँ खुशबू शब्द का समावेश किया गया है, खुशबू शब्द को समाहित किया गया है। खुशबू रचते हैं हाथ, यानी वैसे बच्चे जो बहुत गरीब परिवार से बिलोंग करते हैं, बहुत गरीब होते हैं, कोमल होते हैं, मासूम होते हैं, खेलने के उम्र में होते हैं, पढ़ने के उम्र में होते हैं, उनके ही हाथों से ये मुख्य रूप से अगरबत्तियाँ या जो है धूप जो है बनाई जा रही हैं। बेचारे कम पैसे में जो है पेट भरने के लिए मजदूरी करके इन छोटे छोटे कामों को करते हैं और अपने पेट को भरते हैं। तो कह रहा है कि कई गलियों के बीच, कई नालों के पार, कूड़े करकट के ढेरों के बाद बदबू से फटते जाते इस टोले के अंदर खुशबू रचते हैं हाथ, खुशबू रचते हैं हाथ। यानी पहला पैराग्राफ में कवि ने जिक्र किया है कि वो जो गरीब बच्चे जो अगरबत्ती और धूप वगैरह का निर्माण करते हैं, उनका घर जो है कई संकीर्ण गलियों के बीच होता है, नालों के ऊपर होता है, झुग्गी झोपड़ियों में रहते हैं जहाँ पर बगल में कूड़े करकट फेंके जाते हैं, बदबू से नाक फटते जाते हैं। अगर दूसरा कोई उस रास्ते से गुजरता है तो अपने नाक को बंद कर लेता है, परंतु उनका कोई खास घर नहीं होता है। वो जहाँ तहाँ नाले के ऊपर जो है कूड़े करकट के बगल में जो है सरकारी ज़मीन पर जो है अपना किसी तरह से नाले के ऊपर जो है अपना झुग्गी झोपड़ी लगा करके बेचारे रहने पर मजबूर होते हैं। बगल में कूड़े करकट फेंके जाते हैं, गली के बीच संकीर्ण उनका झुग्गी झोपड़ी होता है जहाँ पर काफ़ी बदबू आती है, लेकिन उसी टोले के अंदर उसी नाले के ऊपर झुग्गी झोपड़ी में गरीबी के कारण समय के मारे बेचारे वे मासूम बच्चे रहने को मजबूर होते हैं।
उभरी नसों वाले हाथ, घिसे नाखूनों वाले हाथ। यहाँ उभरी नसों वाले हाथ कहने का कवि उन मासूम बच्चों के हाथों का जिक्र किया है कि जब वे बच्चे बांस के तिनकों को, बांस के खपचियों को जब छीलते हैं उसको जो है चाकू वगैरह से, तो उनके काम करते करते मासूम हाथों के नस उभर आते हैं, नस दिखने लगते हैं। घिसे नाखूनों वाले हाथ, उनके नाखून जो है बांसों की खपचियाँ को छीलते छीलते या अगरबत्ती के डंठल को छीलते छीलते उनको चिकना बनाते बनाते उनके नाखून भी घिस जाते हैं, चमड़े भी कहीं से फट जाते हैं कोमल हाथों के। पीपल के पत्ते से नए नए हाथ, जूही की डाल से खुशबूदार हाथ। कवि उन मासूम बच्चों के कोमल हाथों की विशेषता बताते हुए कह रहा है कि वे पीपल के जितने पत्ते मुलायम होते हैं उतने ही उन मासूम बच्चों के हाथ भी कोमल होते हैं। जूही की डाल से, जूही जैसा खुशबूदार उनके हाथ होते हैं, कोमल होते हैं, मुलायम होते हैं। छोटे छोटे बच्चे चाहे किसी भी जीव जंतु के हों, बहुत प्यारे होते हैं, मासूम होते हैं, देखने में बहुत से क्यूट लगते हैं। उसी तरह से ये गरीब बच्चे बेचारे अत्यंत कम उम्र में, आठ दस ग्यारह वर्ष के उम्र में माँ बाप जो है मजबूरन कमाने के लिए भेज देते हैं और इन छोटे छोटे कामों को करके वे पैसे कमाते हैं, अपना पेट भरने के लिए मजदूरी करते हैं वे मासूम बच्चे। तो उनके हाथ जो हैं पीपल जैसे मुलायम होते हैं, जूही जैसे खुशबूदार होते हैं, कोमल होते हैं, फिर भी वो मजबूरी के कारण मजदूरी करते हैं और अपने पढ़ाई लिखाई को छोड़ करके, खेलने के समय को छोड़ करके, त्याग करके इन कामों में वो जुड़ जाते हैं। गंदे कटे पिटे हाथ, जख्म से फटे हुए हाथ, काम करते करते उनके हाथ, मासूम हाथ अत्यंत गंदे हो जाते हैं। जगह जगह से है चाकू और ब्लेड का उपयोग करने से उनके हाथ भी कहीं कहीं में हाथों में जख्म हो जाते हैं, घाव जैसे हो जाते हैं, कहीं से कट जाते हैं, कहीं से खून भी निकल आते हैं। खुशबू रचते हैं हाथ, खुशबू रचते हैं हाथ। इस प्रकार उन वे मासूम बच्चों, वे मासूम बच्चे जिनके हाथ खुशबू रचने वाले हैं। खुशबू का मतलब यहाँ पर अगरबत्ती सुगंधित होती है, धूप सुगंधित होती है, वे इन बच्चों के द्वारा निर्माण होता है, निर्मित होता है। छोटे छोटे कामों में इन बच्चों को लगाया जाता है, इसलिए बार बार हर पैराग्राफ में कवि खुशबू रचते हैं हाथ का जिक्र किया है। यानी जो जिन हाथों से अगरबत्तियाँ और धूप बनाए जाते हैं उनके हाथ अत्यंत जो हैं मुलायम होते हैं, कोमल होते हैं, खुशबूदार होते हैं। और इन अगर खुशबूदार अगरबत्तियों को बनाने वाले वे मासूम बच्चे हैं जिनके हाथों से इन खुशबूदार अगरबत्तियों और धूपों की रचना होती है, बनाई जाती है। वहीं इस गली में बनती है मुल्क की मशहूर अगरबत्तियाँ। मुल्क माने संसार की एक से एक जो है सुगंधित अगरबत्तियाँ इन मजदूर करने वाले, मजदूरी करने वाले मजदूर के मासूम बच्चों के हाथों से निर्मित होती है, बनती है। इनको बनाने वाले मशहूर अगरबत्तियों को अनेक किस्म की जो अगरबत्तियाँ हैं सुगंधित जो हम लोग आज खरीद रहे हैं, वो अत्यंत जो है गंदे जगहों पर समझा जाए तो एक तरह से गंदे जगह पर कहने का मतलब कि ये गरीब बच्चे गंदे जगह पर रहने पर मजबूर होते हैं और वहीं इन अपने खाली समय में भी, रात में भी जब समय मिलता है वहाँ पर जो है ये अगरबत्तियों का निर्माण करते हैं। तो मुल्क की जितनी भी किस्म की करीब करीब अगरबत्तियाँ बनाई जाती है, वो ये मासूम गरीब बच्चों के हाथों से निर्मित होती है करीब करीब। इसलिए यहाँ पर मासूम बच्चों के जो है गरीबी के बारे में, मासूम बच्चों की दुर्दशा के बारे में कवि ने जिक्र किया है। इन्हीं गंदे मोहल्लों के गंदे लोग बनाते हैं केवड़ा, गुलाब, खस और रात रानी अगरबत्तियाँ। जितने भी किस्म की जो अगरबत्तियों का नाम लिया गया है, केवड़ा, गुलाब, खस और रात रानी, ये सभी जो है मासूम बच्चों के हाथों से, गरीब <clears throat> परिवार के बच्चों की हाथों से जो है निर्मित होती है। दुनिया की सारी गंदगी के बीच दुनिया की सारी खुशबू रचते हैं हाथ। दुनिया की सारी गंदगी जहाँ पर कूड़े करकट हम लोग बेकार समझ करके घर से फेंकते हैं, उन्हीं टोले के अंदर, संकीर्ण गलियों के अंदर, उन्हीं टोले नाले के ऊपर जो उनके झुग्गी झोपड़ी होते हैं उन गरीब बच्चों के, उन्हीं गंदे स्थान पर जो है झुग्गी झोपड़ियों में वो इन अगरबत्तियों का निर्माण करते हैं। खाली समय में रात में जब भी मिलता है उन अपने परिवार के साथ मिल करके अगरबत्तियों का निर्माण करते हैं, पैसा कमाने के लिए बेचते हैं। तो उन गरीब परिवार के मासूम हाथों से, कोमल बच्चों के हाथों से इन अनेक किस्म की अगरबत्तियों की रचना होती है। खुशबू रचते हैं हाथ, खुशबू रचते हैं हाथ। हर पैराग्राफ में कवि खुशबू रचते हैं हाथ का जिक्र किया है। ये बार बार प्रयोग करके ये दर्शा रहा है कि इन खुशबूदार अगरबत्तियों को बनाने वाले उन गरीब मासूम बच्चों की हाथ ही हैं। गरीब परिवार के मजदूरी करने वाले गरीब परिवार के मासूम बच्चों के हाथों से ही इन अगरबत्तियों की रचना होती है। ये अगरबत्तियाँ बनाई जाती हैं जो अत्यंत गंदे जगह पर रहने पर मजबूर होते हैं, गरीबी में आधे पेट खाने को मजबूर होते हैं, फटे चिटे वस्त्र पहनने को मजबूर होते हैं, नाले के ऊपर कूड़े करकट के ऊपर झुग्गी बनाकर केवल रात दिन गुजारते हैं। उन्हीं गरीब बच्चों के हाथों से, कोमल मासूम खुशबूदार हाथों से, जो कि अत्यंत पीपल के पत्ते जैसे मुलायम होते हैं, कोमल होते हैं, उन्हीं के हाथों से ये अगरबत्ती बनाई जाती हैं, ये अगरबत्तियाँ बनाई जाती हैं।
जो अत्यंत गरीब परिवार से बिलोंग करते हैं, मासूम बच्चे। तो आप लोग इस कविता को ध्यान से कम से कम टू से थ्री टाइम्स सुनेंगे कविता के अर्थ को, भावार्थ को, और अगर कोई प्रॉब्लम हो तो आप सभी पूछेंगे। धन्यवाद।